आज हम कक्षा 10 गणित के पाठ 5 के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। इससे विद्यार्थी अपने परीक्षा की तैयारी के स्तर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। हम पहला प्रश्न करते हैं। पहले प्रश्न में एक हमें श्रेणी दी हुई है और हमें x का मान ज्ञात करना है। इस श्रेणी का योग 287 दिया हुआ है। देखो, x इसका अंतिम पद है और अंतिम पद का सूत्र होता है a n, और a n को लिख सकते हैं हम a plus N minus one गुणा d। देखो, इस तरह से हमारे पास x क्या आएगा, इस तरह से x बराबर एक हमारे पास वन दिया हुआ है प्रथम पद, n minus one और d दिया हुआ है इसका सार्वंतर। तो हम दूसरे पद में से पहला पद घटा के d निकाल सकते हैं। तो d बराबर चार माइनस एक तीन आ गया, तो d बराबर तीन। यहाँ पर इस समीकरण में x और n दो अचर हैं जिनका हमें मान पता नहीं है। हमें निकालना है x का मान, तो हम इस समीकरण से पहले n का मान निकालेंगे ताकि दूसरे जो समीकरण आए उसमें n का मान रख देंगे, n का मान हट जाएगा और सिर्फ x का मान आ जाएगा। इसको सरल करते हैं हम, x बराबर one plus three n minus three, यहाँ से one minus three minus two बचेगा, टू को इधर ले आते हैं हम, तो ये आ गया x प्लस टू बराबर थ्री एन या n बराबर x प्लस टू बटे में तीन। तो देखो यहाँ से हमने n का मान निकाल लिया x के रूप में। अब आते हैं हम इसके जोड़ पे। देखो किसी भी समांतर श्रेणी का n पदों का जोड़ होता है एस एन, इसे लिखते हैं एन बाई टू और पहला पद प्लस अंतिम पद, ये कर दिया हमने। एस एन हमें दिया हुआ है sum of sum of series, मतलब श्रेणी का जोड़ हमें दिया हुआ है 287। तो एन बटे दो, ए हमारे पास वन है और एल है एक्स। अब देखो यहाँ से हम इस दो को यहाँ ला के गुणा कर सकते हैं, दो को यहाँ लाएंगे और गुणा कर देंगे, तो दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, एक सत्रह और दो तीन चार एक पाँच आ गया बराबर। यहाँ बचेगा एन वन प्लस एक्स। अब इस एन का मान हम यहाँ से रख देंगे तो ये आएगा पाँच सौ चौहत्तर बराबर एन का मान है x plus two upon three और इधर आ गया दूसरा वन प्लस एक्स। देखो यहाँ से n का मान हमने यहाँ रख दिया है इस जगह पे, इस तरह से समीकरण आएगा। तीन को हम बाईं तरफ ला के गुणा कर देंगे और दाईं तरफ इन दोनों ब्रैकेट को गुणा कर देते हैं।
तो हमारे पास आएगा तीन से गुणा करने के बाद तीन चौक बारह, तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस और तीन पंद्रह और दो सत्रह, ये आ गया। दाहिनी तरफ इन दोनों ब्रैकेट को गुणा करते हैं तो आएगा एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस दो। अब देखो ये एक द्विघात समीकरण आ गई। द्विघात समीकरण में सबको एक तरफ ले आते हैं हम, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस सत्रह सौ बीस बराबर जीरो। द्विघात समीकरण को द्विघात सूत्र से हल कर लेते हैं ताकि इसके गुणनखंड करने में दिक्कत ना आए हमें। तो x बराबर माइनस बी मतलब माइनस तीन plus minus under root b square मतलब तीन का स्क्वायर माइनस फोर ए हमारा वन है यहाँ पे वन और c है माइनस सत्रह सौ बीस बटे में दो गुणा एक। अब इसको हल करना है, माइनस तीन प्लस माइनस अंडर रूट, देखो ये नौ आ जाएगा, यहाँ माइनस का चार है और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। चार से गुणा करते हैं इसको, जीरो चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस और चार को एक से किया तो चार एकम चार दो छः आ गया बटे दो। अब इसको आगे करते हैं, देखो ये आएगा हमारा ब्रैकेट के अंदर छः आठ आठ नौ, इसका लेते हैं वर्गमूल। हम वर्गमूल लेंगे तो देखो दो जोड़े बना लेंगे हम, आठ चौंसठ, यहाँ चार आ जाएगा, आठ नौ और आठ आठ सोलह आ जाएगा। अब एक नंबर यहाँ लेना है हमें, लास्ट नंबर नौ है तो देखो तीन तीन नौ, तीन अट्ठाईस, तीन छः अठारह और तीन चार आ गया पूरा। तो इस तरह से हमारे पास तिरासी आ गया इसका स्क्वायर रूट। तो minus three plus minus eighty three बटे में दो। अब यहाँ से x के दो मान निकाल सकते हैं हम। तो देखो x बराबर minus three plus eighty three बटे दो या minus three minus eighty three बटे दो। तो यहाँ से आएगा x बराबर चालीस, क्योंकि एटी थ्री में से थ्री कट जाएगा तो एटी बचेगा, अस्सी बटे दो चालीस आ गया। तो एक आ गया x बराबर चालीस और दूसरा आएगा ये एटी छियासी हो जाएगा, छियासी को काट दो तो कितना आएगा तिरालीस आ जाएगा माइनस का। तो एक आएगा माइनस तिरालीस, एक आएगा चालीस। अब हम आते हैं अपने प्रश्न पर। प्रश्न के अनुसार इसमें ऋणात्मक कोई भी संख्या नहीं आएगी। देखो ये श्रेणी बढ़ते क्रम में है तो बढ़ते क्रम में कभी भी ऋणात्मक संख्या नहीं आएगी, इसलिए जो हमारा दूसरा मान है इसको हम नहीं लेंगे। उत्तर आएगा इसका x बराबर चालीस। तो हमें यहाँ पे x का मान निकालना था और इस तरह x का मान चालीस आ गया है।